नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में, और आज हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स की जो कि शिक्षक भर्ती के रिगार्डिंग है, Uttarakhand शिक्षक भर्ती के रिगार्डिंग। तो यही चीज़ें हम देखने वाले हैं और इसके अलावा इसमें क्या क्या चीज़ें कही गई है वो हम देखेंगे। और प्रवक्ता भर्ती को लेकर जो काफ़ी लोग पूछते रहते हैं कि क्या इसकी संभावना है आने की, तो इसकी हम बात करने वाले हैं आज की वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को लाइक कर देना अगर नहीं किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं इन अपडेट्स को। सो देखिए, यहाँ पर जो पहला अपडेट है वो शिक्षक भर्ती को लेकर है, और ये जो शिक्षक भर्ती है वो है आपका बेसिक शिक्षक भर्ती। इसमें क्या कहा गया है ध्यान से देख लीजिए, और इसमें जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो हम देखने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर दिया गया बेसिक शिक्षक भर्ती में N I O S D El Ed को शामिल करने के आदेश पर सरकार हाईकोर्ट से अंतरिम आदेश पर पुनर्विचार का अनुरोध करेगी। यानी कि जो हाईकोर्ट का ऑर्डर है उस वो उस वो जो ऑर्डर है उसको गवर्नमेंट हाईकोर्ट से ये अनुरोध करेगी कि उस पर दोबारा से विचार किया जाए। ठीक, सरकार ने शिक्षा विभाग को हाईकोर्ट के 28 अप्रैल के आदेश पर मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन लगाने की मंजूरी दे दी है। तो 28 अप्रैल का जो ऑर्डर था उस पर एप्लीकेशन लगाने की मंजूरी दे दी है। इसके अलावा बेसिक शिक्षा निदेशक वंदना गर्ब्याल को इस मामले में तेज़ी से कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। सूत्रों के अनुसार शिक्षा विभाग ने हाईकोर्ट से मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन के मार्फत वर्तमान प्रक्रिया की बाबत भी गाइडलाइन लेगा। बीते 28 अप्रैल को हाईकोर्ट ने एन आई ओ एस को वर्तमान जो आपके पोस्टें हैं 2724 पदों पर जो चल रही है आपकी शिक्षक भर्ती है, इसमें शामिल करने का अंतरिम आदेश दिया है, जो 28 अप्रैल का आदेश है। और ये आपको पता होगा, वर्तमान में इन पदों पर अठारह सौ उनपचास पदों पर नियुक्तियां की जा चुकी हैं। बाकी आठ सौ पिछहत्तर पदों पर भर्ती की प्रक्रिया हाईकोर्ट के आदेश पर रोक दिया गया है, ये भी आपको पता है। तो हाईकोर्ट के आदेश से शिक्षा विभाग मुश्किल में फंस गया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के अनुसार किसी भर्ती प्रक्रिया के बीच में संशोधन नहीं किया जा सकता है, ऐसा कोर्ट ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने। और सवाल यह भी है कि यदि नई सिरे से मेरिट तैयार की जाती है तो अब पूरी जो चयन प्रक्रिया है वो गड़बड़ा जाएगी, ये बात कही गई है। और बाकी पदों पर भर्ती बीएड टीईटी प्रशिक्षित बाहर हो जाएंगे। जो बाकी के पद हैं उसमें जो ये चयनित अभ्यर्थी हैं बीएड टीईटी प्रशिक्षित, वो बाहर हो जाएंगे। केवल रीट दायर करने वाले अभ्यर्थियों को शिक्षक भर्ती में शामिल करने पर बाकी N I O S D El Ed प्रशिक्षित आपत्ति कर सकते हैं। तो देखिए ये पूरा मामला है यहाँ पर। तो कुल मिला के अपडेट ये है कि जो बेसिक शिक्षक भर्ती है इसको दोबारा से जो ऑर्डर आया था अट्ठाईस अप्रैल का, उस पर इसमें निर्णय हो सकता है अगर ये गवर्नमेंट अनुरोध करती है और इसमें जो कोर्ट है वो कुछ फैसला लेते हैं तो। ठीक, तो इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद अगला जो अपडेट है वो है आपका प्रवक्ताओं की भर्ती को लेकर। इसका, इसको लेकर बार बार अपडेट आते, माफ़ कीजिएगा, सवाल किए जाते हैं।
और अपडेट्स भी आते रहते हैं बीच बीच में कि प्रवक्ता की भर्ती कितनी पोस्टें हैं और कब हो सकता है, ठीक है। तो इसी की हम बात कर लेते हैं। देखिए 1350 प्रवक्ता शिक्षकों की भर्ती होगी। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि लगभग कितने पोस्टें खाली हैं, ठीक है, जो रिक्त पोस्टें हैं कितने खाली हैं, कितने पर वैकेंसीज आ सकती हैं, तो वो चीज़ें हमने पहले देखा था। लेकिन सवाल यहाँ पर यह रहता है कि क्या ये वैकेंसी इस बार जारी होंगे या नहीं, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर क्या अपडेट है। सबसे पहले तो 1350 प्रवक्ता शिक्षकों की भर्ती होगी, ये तो आपको पहले भी अपडेट देखने को मिला होगा, ठीक है। और बीच बीच में अपडेट्स आते रहते हैं और जो वैकेंसीज अवेलेबल हैं उस पूरे सीट्स पर आपको नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले अपडेट में जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें कही हैं उसको समझते हैं। यहाँ पर दिया गया है कि Uttarakhand के सरकारी स्कूलों में प्रवक्ता के 1350 अतिरिक्त पदों पर भर्तियाँ होंगी, ठीक है। प्रवक्ता एलटी के लिए जो आपका 1350 अतिरिक्त पद है उस पर यहाँ पर वैकेंसी निकाली जाएगी, लेकिन पूरे टोटल जो पोस्टें अवेलेबल है उस पर वैकेंसी नहीं निकल पाती। क्यों? सबसे पहले यहाँ पर अगला जो पॉइंट कहा गया वो शिक्षा निदेशालय ने शैक्षणिक सत्र 2022-23 के पोस्ट फिक्सेशन के तहत 100 से अधिक स्कूलों में प्रवक्ताओं के यह पद सृजित किए हैं, ठीक है। तो फिक्सेशन के तहत ये 100 ऐसे स्कूल हैं जहाँ पर ये पोस्टें अवेलेबल हैं, ठीक। इसके अलावा इन पदों पर शिक्षकों को की पदोन्नति, स्थानांतरण या नियुक्ति के माध्यम से तैनाती होगी। उच्च माध्यमिक कक्षाओं की मजबूती के लिए शिक्षा निदेशालय ने हाल ही में दो अहम फैसले लिए हैं। 16 सरकारी स्कूलों में नए संकाय के रूप में नए संकाय शुरू करने के साथ सड़सठ स्कूलों में नए विषय भी शुरू करने का निर्णय लिया गया है। तो देखिए, मैं जो कह रहा था अभी कि 1350 पोस्ट हैं, लेकिन उस पर पूरे जो पोस्ट हैं उस पर नोटिफिकेशन नहीं जारी हो सकता है। कारण है पदोन्नति, दूसरा है आपका स्थानांतरण। जो स्कूल है वहाँ पर जो प्रवक्ता पर प्रमोशन के बाद जो टीचर्स यहाँ पर जाएंगे वो पोस्टें कुछ वहाँ पर फिलअप हो जाएंगी। इसके अलावा जो ट्रांसफ़र के बाद उस जगह पर जाएंगे 100 स्कूलों में जो भी अवेलेबल सीट्स हैं वहाँ पर कुछ पोस्टें फिलअप हो जाएंगी। तो उसके बाद जो आपके शेष बचे हुए पोस्ट होंगे वो होगा आपका नियुक्ति के माध्यम से, तो जिसमें आपको अप्लाई करना पड़ेगा, जिसका नोटिफिकेशन निकलेगा वो नियुक्ति के माध्यम से आपका होगा। तो इस वजह से मैं कह रहा था कि यहाँ पर आपके जो टोटल अवेलेबल पोस्टें हैं उतनों पर जो आपका उतने पर जो आपका नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं होता है, उससे कम पर ही आपको आन के चले प्रमोशन वगैरह हटाने के बाद, यानी कि उस उन पोस्टों को हटाने के बाद जो सीट्स अवेलेबल होंगी उसके बाद यहाँ पर आपके लिए अप्लाई या नोटिफिकेशन जारी होगा, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पर। इसके अलावा सवाल ये उठता है कि 2022-23 का यहाँ पर वैसे मेंशन किया गया शैक्षणिक सत्र के लिए, लेकिन क्या ये जारी हो सकता है? तो मेरे हिसाब से इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। अभी जो फाइनल प्रवक्ता का पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर हो जाता है जो पिछला था, उसके बाद आपको देखने को मिलेगा, लेकिन कब तक रहेगा ये सवाल उठता है। तो मेरे हिसाब से इस साल के आखिरी जो तीन से चार मंथ हैं, ठीक है, उसमें आपको देखने को मिल सकता है, या दो तीन मंथ जो आखिर के रहते हैं उसमें आपको ये प्रवक्ता का नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है, ठीक है। हालांकि ये डिपेंड करेगा कि कितना प्रेशर रहता है गवर्नमेंट पर और जो कैंडिडेट्स हैं उनका कितना प्रेशर रहता है, ठीक है। उसी के बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी होने की संभावना दिखती है ज़्यादातर, ठीक है। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? वैसे यहाँ पर एक और चीज़ बता दूँ, जो सब्जेक्ट है आपके यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट हैं जिसके पद सृजित होंगे, तो हिंदी, अंग्रेजी, लगभग सारे सब्जेक्ट हैं, हिंदी, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र, गणित, राजनीतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, कॉमर्स, भूगोल, इतिहास, उर्दू, संस्कृत, भौतिक, जीव विज्ञान, समाजशास्त्र, संगीत, फाइन आर्ट, इन सभी पोस्टों के लिए यहाँ पर आपके जो नोटिफिकेशन है वो जारी होंगे, ठीक है। लेकिन तेरह सौ पचास नहीं, उससे थोड़े से कम पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। कुल मिला के यही अपडेट है आज के लिए। इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके बताइए, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना प्लीज़, और वीडियो को शेयर कर सकते हो तो ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।